नमस्कार दूस्तों मेरे नाम है जीत स्वागत करता हूँ आप सभी का जीत स्टॉक में दूस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फॉन पे को लेकर फॉन पे में एक बहुत बड़ा अपडेट जो है सामने आया है जैसा कि कभी आपने तेज यूच किया होगा जो अब गूगल पे की नाम से बन गया है उसमें आप किसी को भी पेसे सेंड करते हैं पांस सो या डेड़ सो या दो सो से ज्यादा तो उसमें आपको गिफ्ट कार्ड मिलते थे वाउचर उनको आप स्क्रेच करते थे तो हर बार कभी आपको बैटलल नेक्स टैम बोलता थे या कभी आपको 20 रोपे या 25 रोपे पचास रोपे ऐसे गिफ्ट कार्ड मिल जाते थे तो यही अपडेट जो है आप फॉन पे में भी आ चुका है तो फॉन पे में भी आपको स्क्रेच कार्ड मिलेंगे जिसमें आपको पैसे ट्रांसपर करने पड़ेंगे दूसरे फॉन पे यूजर्स को और आपको जो है गिफ्ट कार्ड मिलेंगे कैसे मिलेंगे यह मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ क्यांकि यह दियाए आप सिंपल टरीके से किसी को बी पैसे send करते हैं तब आपको gift-card नहीं मिलेगा है इसके लिए थोड़ी सी एक पूरसर से आपको पूरी करनी पड़ेगी फिर उसकी बाद आपको gift card मिलेंगे तो कैसी वर्क करती है चलिए आज की इस वीडियो में हम देखते हैं सो हे गाइस दिस जीत एंड वेलकम टू आल इंजीत स्टॉक दोस्तों वीडियो सुरू करनों से पहले दिए आपने विद्धक मुझे इस्टाग्राम पर फॉल्लिए तो प्लीज इंस्टाग्राम पर फॉल्ल यदि आप अफडेट नहीं करेंगे तो आपको जो कार्ड वाला है वकंवीड उप्ट करेंगे उसके लिए सबसे पहले क्र में जाकर आपको पना phone pay update करना है यदि आपने अभी तक phone pay update नहीं किया तो यह आपको feature नहीं मिलेगा तो यहां सेसे अप phone pay को जो है update कर लेंगे फिर आपको यह feature यूज करने मिल जाएगा, phone pay update करने के बाद करते हैं phone pay में यह वर्क कैसे करता है तो phone pay को आप open करेंगे इसके लिए हम two contact पर जाएंगे और जिस user को हमें send करना है उसको select कर लेंगे जैसे माली जैसको मैंने select किया और यहां पर मैंने enter amount किया 500 रुपे अब क्या करना है कि send पर जाना है और send पर जाने के बाद आपने pin डाल देंगे जो भी UPI का pin होता है वो डाल देंगे तो यह पैसे जो हैं सामने वाले user को send हो जाएंगे अब send तो हो गए लेकिन आप इसमें देखेंगे कि आपको send करने के बाद आपको gift card नहीं मिला क्यों नहीं मिला gift card क्योंकि आपने वो process follow नहीं की जिस process की मदद से आपको gift card मिल सकता तो चलिए अब हम वो वाली process देखते हैं जिसमें आपको gift card मिलेगा और जैसा कि मैं बता ही चुका कि आपको play store पर जाकर आपको phone पे जो है update करना पड़ेगा तो आप यहां से उसको update कर लेंगे अब मैं जो process बताने वाल हूँ आप यह वाली follow करेंगे तभी आपको gift card मिलेंगे वरना नहीं मिलेंगे जैसे हम phone pay को open करेंगे तो यहां पर आप देखिए यहां पर एक option आपको देखने में लगेगा view my rewards तो जैसे कि आप देखेंगे इसमें मुझे एक card भी मैंने किसी को send किया था कल तो 25 रुपे का एक मुझे reward card मिला था जिसको मैंने scratch किया तो 25 रुपे इसमें मुझे मिल गया है तो इस type से आप कमा सकते हैं अब यह work कैंसे करता है तो हम आपको बताएं क्या करना है सबसे पहले आपको to my contact में जाना है यहाँ पर आप जाएंगे तो आप यहाँ पर किसी भी एक particular बंदे को select करेंगे जो phone pay user है सिर्फ उसी को जो phone pay use करता है तो phone pay user को आप यहाँ पर select करेंगे select करने के बाद अब आपको क्या करना है यह उपर की side लिखा है अप to 1000 इस पर click करना है आप यहाँ से यदि direct send करते हैं कि मैंने आपको बताए तो आपको पैसे नहीं मिलेंगे यहाँ पर आने के बाद आप इसकी term and condition को थोड़ा पढ़ लेंगे पढ़ने के बाद आप send now पर जाएंगे जैसे अब send now पर जाएंगे अब आपको क्या करना है कि उसका number टाइप करना है आप उसको direct select नहीं करेंगे यहाँ से आप जिसको send करना चाहते हैं उसका number टाइप करेंगे जैसे 8269 मैं अपने friend को जो है send करना चाहता हूँ 49 तो मैंने इसका number यहाँ पर type किया आप क्या करना है यहाँ पर आपको add the rate करना है फिर YBL जैसे कि आप जानते हैं कि यह UPI होता है phone pay का तो YBL यहाँ पर लिख देंगे YBL करने के बद आपको इस पर click करना है इसकी बाद यहाँ पर आप अपनी amount select करेंगे तो आप minimum जो है 200 रोपे कर सकते हैं यहाँ थे करने के बास चल्क करने बाद यहाँ पर जो है 500 रोपे बदको करने पर मैं इस पक्रण अपशपर मेंने करेंगी कि you have one reward यहाँ पर एक option आ रहा है यह blank हो रहा है तो इस पर आप यहाँ पर tap करेंगे और आप देखेंगे कि आपको एक gift card यहाँ पर मिल चुका है अब इसको यह आप देखना चाहें कि कैसे है तो कैसे तो इसको आप जो है कि आप एक बंदे को एक ही बार कर सकते हैं बट यह limit नहीं है कि आप एक अपते में 5 को करेंगे 6 को करेंगे तभी मिलेंगी तो आप कितने भी कर सकते हैं तो दोस्तों दोनों process आपने देख लिए पहली process में जब मैंने किया किसी को पैसे send तो मुझे कोई भी gift card नहीं मिला वह आपको मिल सकते हैं और आप यह कमा सकते हैं यह आपकी wallet में होते हैं और wallet में होने के बाद आप इसका यूज कर सकते हैं चायए वो recharge करें या जहां भी आपको करना है वहां कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो से related आपको कोई भी doubt हो तो नीचे comment box में जबरूर comment करके हमारे फिस्बूक पेज को लाइक कर लिए डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक मिल जाएगी वीडियो को लाइक कमेंट सेयर करना मत भूलेगा हमारे साथ बने रही है भी है पी नियोर लाइफ फॉल विच कीप स्मालिंग जैहन बंदे मात्रमुद